नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आप सब फॉरेस्ट गार्ड के लिए बहुत ही सीरियस तैयारी कर रहे हैं और हमारे यूट्यूब चैनल से भी जुड़े हुए हैं। तो आपको कुछ डाउट भी हैं कि कोई सर क्वेश्चन हमारे ये हैं तो कमेंट बॉक्स में जो क्वेश्चन आए थे मैंने उठा के उन पर एक वीडियो बनाया है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि 150 मार्क्स कैसे बनेंगे? दूसरा क्वेश्चन है जीएस में कितने नंबर पर्याप्त रहेंगे? तीसरा है हिंदी में कितने अटैम्प्ट करें? चौथा है क्या हमारा सिलेक्शन हिंदी सब्जेक्ट कराएगी? पांचवा है इस बार पेपर का लेवल कैसा होगा? तो आइए बिना वक्त गवाए एक एक क्वेश्चंस को बारीकी से समझते हैं। सबसे पहले बात करेंगे 150 मार्क्स कैसे बने। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसमें 80 नंबर की हिंदी, 60 की जीएस और 60 की रीजनिंग है। यदि आप हिंदी में 70 नंबर लेकर आते हैं, 70 नंबर आसानी से लाए जा सकते हैं, उसमें कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं है। जीएस में आप 35 नंबर ले आइए और रीजनिंग में 50 नंबर तो ला ही सकते हैं। कई कई बच्चे ऐसे भी होंगे जो 55 नंबर भी लेके आएँगे। तो आप इधर जोड़ के चलेंगे अगर तो 70, 50 प्लस 35 ये नंबर आपके 150 प्लस हो रहे हैं। अब बात समस्या ये है कि हिंदी में जो 10 क्वेश्चन छूट रहे हैं, अगर इनमें से आप एक दो नंबर और बढ़ा लें और इधर आप जीएस में कम कर लें 35 में से तो चल जाएगा काम। इस प्रकार 150 नंबर आसानी से आप ला सकते हैं। अभी आपके पास कम से कम दो से तीन मंथ तैयारी के पड़े हुए हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि जीएस में कितने अटैम्प्ट करें। जीएस में आप कितनी अच्छी जीएस बना सकते हैं, आप उतने अटैम्प्ट कर सकते हैं। मैं लेकिन आपको 30 नंबर तो जीएस में पर्याप्त लेने ही होंगे, तभी सिलेक्शन होगा आपका। तीसरा क्वेश्चन है हिंदी में कितने अटैम्प्ट करें। हिंदी में आप 70 अटैम्प्ट नहीं करने हैं, 70 तो आपको राइट राइट चाहिए। अटैम्प्ट अगर आप 75 करते हैं या 73 करते हैं, लेकिन नंबर आपको हिंदी में करेक्ट 70 लाने ही होंगे, तभी सिलेक्शन के नज़दीक पहुंचेंगे। क्या हमारा सिलेक्शन हिंदी कराएगी? बिल्कुल हाँ। 80 नंबर की हिंदी है, आप 80 में से अगर इधर सात सत्तर नंबर लेके आते हैं तो ये मान के चलिए 60 परसेंट सिलेक्शन आपका हो ही चुका है। 70 नंबर हिंदी में लाना बेहद आसान है। आप हमारे चैनल से बने रहिए, आपको हर प्रकार की हिंदी की वीडियो डाउटफुल सब क्लियर कराए जाएंगे। इस बार पेपर का लेवल कैसा होगा? देखिए, आपने देखा था 2018 का जो एग्ज़ाम था उसका लेवल बच्चों के अकॉर्डिंग थोड़ा हार्ड लेवल आ गया था। ऐसा बच्चों ने सोचा नहीं था कि ये लेवल आएगा और लेवल थोड़ा हार्ड आ गया तो बच्चों का उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर लेवल हार्ड आएगा तो मेरिट डाउन हो जाएगी और लेवल सिंपल आएगा तो मेरिट बढ़ जाएगी। लेकिन आप अपनी तैयारी को हार्ड लेकर चलें तो जैसा भी पेपर आएगा आप अच्छे से कर पाएंगे, इस बात की गारंटी है। तो लेवल थोड़ा इस बार आपको हार्ड देखने को मिल सकता है, लेकिन कंपटीशन कम है। अगर हार्ड रहा और बच्चे नहीं कर पाए तो मेरिट डाउन भी हो सकती है। तो आप ये मान के चलिए कि आप 150 प्लस नंबर लेके आइए, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। बाकी यदि आपका अब भी कोई डाउट है तो वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं और दीजिए हमको इजाज़त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।